नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल digitech gyan में। तो ईटीटी में एडमिशन की जो काउंसलिंग है उसमें एक दो दिन ही रह गए हैं, तो आपके काफ़ी सारे जो डाउट्स हैं अभी भी हैं, तो काफ़ी सारे जो कमेंट्स हैं हमारी वीडियोस पर आ रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में आपके जो भी कमेंट्स हैं, आपके जो भी क्वेश्चंस हैं, उनका मैं रिप्लाई करूंगा। कुछ क्वेश्चंस तो मैंने कमेंट्स में रिप्लाई कर दिए हैं, बट कुछ कमेंट्स कि मैं यहाँ पे रिप्लाई करूँगा साथ ही साथ, जिससे कि बाकी जो कैंडिडेट्स हैं उनको भी बाकी जो क्वेश्चंस हैं वो सभी क्लियर हो जाएं। तो क्योंकि काफ़ी सारे जो कैंडिडेट्स हैं उनके मन में काफ़ी सारे जो डाउट्स हैं, तो आज की इस वीडियो में आपको सभी जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। तो अगर आपने भी कमेंट किया है तो आपको रिप्लाई भी मिल जाएगा, अगर आपने कमेंट नहीं भी किया है तो भी आपको कुछ चीज़ें जो है काउंसलिंग के रिगार्डिंग वो आपको यहाँ पे पता चल जाएंगी। तो काफ़ी सारे जो हमारे चैनल के साथ जुड़ रहे हैं, तो अगर आप चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे नेक्स्ट जो भी अपडेट्स आएंगी एडमिशन तक वो आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करता हूँ। तो यहाँ पर जो सबसे पहला कमेंट है कि लेटेस्ट जो कमेंट आया है मुझे, तो सर डाइट में डेली जाना ज़रूरी है क्योंकि वो साथ में जॉब भी करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो गवर्नमेंट डाइट्स हैं वहाँ पर आपको डेली जाना पड़ेगा। बाकी जो प्राइवेट प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं उनका अलग से सिस्टम होता है। तो अगर आप किसी प्राइवेट कॉलेज में, जैसे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक भी प्रोवाइड किया हुआ है पिछली वीडियोस में, इसमें भी लिंक प्रोवाइड कर दूँगा, आप उनसे पहले कंसर्न कर लीजिए कि अगर वो आपको एलिजिबल करते हैं तो आप एडमिशन ले सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि रजिस्ट्रेशन टाइम मुक्तसर उन्होंने फिल किया था, तो रहते हैं वो फजिल्का डाइट में। तो देखिए, जो भी आपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल किया था तो वहाँ पर आपने जो भी अपना डाइट फिल की थी तो आपकी जो काउंसलिंग है वहाँ पर होगी। बाकी जो आप सीट लेना चाहते हैं वो कहीं भी आप अपनी जो सीट है वो ले सकते हैं। अपनी चॉइस के स्टेशन पर, अपनी चॉइस की जगह पर आप अपना जो स्टेशन है वो ले सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो स्कूल्स के रिगार्डिंग है कि जो एनएमएमएस की स्कॉलरशिप है वो कब स्टार्ट होगी, तो वो जल्दी ही स्टार्ट हो जाएगी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें आते हैं हम। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है कि ऐसी कास्ट वालों को इनकम सर्टिफिकेट भी ले जाना ज़रूरी है या नहीं। तो मैं आपको बता दूं कि मैंने पिछली वीडियो में डॉक्यूमेंट्स बताए थे, एक बार फिर से बता देता हूं कि आपकी क्वालिफिकेशन के डॉक्यूमेंट्स होंगे, आपका आधार कार्ड, रेजिडेंस सर्टिफिकेट होगा, इसके अलावा कैटेगरी का सर्टिफिकेट होगा, आपकी फ़ोटोग्राफ होगी, इसके जो फ़ोटोकॉपी भी आपने साथ में लेके जाने हैं और ओरिजिनल भी साथ में लेके जाना है। ऐसे स्टूडेंट्स को इनकम सर्टिफिकेट जब आपका स्कॉलरशिप अप्लाई होगा तब ज़रूरत पड़ेगी। अगर पहले से बना है तो ठीक है, अदरवाइज़ आपको फिर वहाँ बनवाना पड़ेगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि नॉन बोर्ड की क्लासेस के एग्ज़ाम कब शुरू होंगे, तो ये पीएसबी के रिगार्डिंग क्वेश्चन है। तो काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो थैंक्स भी करते हैं, उनको भी मेरी तरफ से थैंक्स है कि आप हमारी वीडियोस को देखते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि सर गैप सर्टिफिकेट ज़रूरी है, तो फिलहाल किस कहीं पर भी मेंशन नहीं किया गया है कि गैप सर्टिफिकेट चाहिए। इसके अलावा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि एडमिट कार्ड कौन सा एग्ज़ाम वाला क्या, तो आपका जो एडमिट कार्ड है, जो आपका ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया था तो वहाँ पर आपको एक एडमिट कार्ड दिया गया था, वो आप साथ में लेके जाइएगा। अगर आपने फ़ीस पे की है और आपके पास वो स्लिप है वो साथ में लेके जाइएगा। इसके अलावा आपका जो मेरिट लिस्ट जारी हुई है वहाँ पर जो आपका नाम है वो भी आपने साथ में लेके जाना है। नेक्स्ट मेरिटोरियस काउंसलिंग के रिगार्डिंग क्वेश्चन है, तो चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि सर मैंने एमएससी भी की है, इस टाइम उनके जो लास्ट सेमेस्टर की डीएमसी नहीं है, अगर सेम लास्ट सेम के प्रिंट निकाल के लेके जाऊँगा तो चलेगा? जी चलेगा। देखिए मेन जो क्वालिफिकेशन के डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपके ग्रेजुएशन तक चेक होंगे। इसके अलावा अगर आपने एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन की है वो साथ में लेके जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आपका जो ग्रेजुएशन तक के जो सर्टिफिकेट हैं वही रिकमेंड किए जाएंगे वहाँ पे। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि प्राइवेट कॉलेज कितने हैं, मैंने लिंक दिया हुआ है तो वहाँ पर आपको सभी कॉलेजेस की जो लिस्ट है वो मिल जाएगी, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कैंडिडेट की तरफ से पूछा गया है कि कौन-कौन फजिल्का जलालाबाद से हैं काउंसलिंग में जाने के लिए, अगर कोई है तो इनको रिप्लाई कर दीजिएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है माइग्रेशन माइग्रेशन सर्टिफिकेट चाहिए फॉर डाइट एडमिशन, तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट फ़िलहाल नहीं चाहिए, ये भी कहीं पर मेंशन नहीं किया गया है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि अदर स्टेट के लिए पंजाब रेजिडेंस ज़रूरी है काउंसलिंग के लिए। मैं आपको बता दूं कि रेजिडेंस का मतलब होता है कि आप पंजाब में रहते हैं, और अगर आप पंजाब में नहीं रहते हैं, अदर स्टेट के हैं, तो आपको पंजाब का रेजिडेंस सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा। तो उसके लिए आप अपना कोई रिलेटिव्स देख सकते हैं, आ, उनके घर का एड्रेस देकर आप अपना जो रेजिडेंस सर्टिफिकेट है वो बनवा सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वो सबमिट करवाने हैं, तो आपने बिल्कुल सबमिट करवाने हैं, वो आपके डाइट में रखे जाएंगे, फिर वो आपको बाद में वापस भी कर दिए जाएंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है सर कैटेगरी डॉक्यूमेंट मतलब क्या है। कैटेगरी के रिगार्डिंग यहाँ पे मैं बता दूँ, मुझे भी थोड़ी बाद में लगा कि मिस्टेक हो गई कि मुझे कैटेगरी के बारे में वहाँ पे डिटेल में बताना चाहिए था उस वीडियो में। तो कैटेगरी का मतलब है कि जो भी रिजर्व कैटेगरीज होती हैं सिर्फ जनरल कैटेगरी को छोड़ के, तो रिजर्व कैटेगरी जो होती हैं जैसे एससी कैटेगरी है, ओबीसी कैटेगरी है, उनका एससी और ओबीसी कैटेगरी का सर्टिफिकेट होगा। इसके अलावा अदर भी कैटेगरी होती हैं, तो जैसे कोई स्पोर्ट्स कैटेगरी में है तो उसको स्पोर्ट्स का जो सर्टिफिकेट है वो दिखाना पड़ेगा। इसके अलावा अगर कोई हैंडीकैप स्टूडेंट है तो उसको हैंडीकैप जो सर्टिफिकेट है वो दिखाना पड़ेगा। इसके अलावा कोई इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन कैटेगरी का है तो उसे इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन का सर्टिफिकेट जो है वो दिखाना पड़ेगा। अगर कोई एक्स सर्विसमैन कोटे में आ रहा है तो उसको एक्स सर्विसमैन कोटे का जो सर्टिफिकेट है वो दिखाना पड़ेगा। तो ये आ, कुछ रिजर्व कैटेगरी हैं, तो इससे आपको क्लियर हो गया होगा कि जो कैटेगरीज हैं वो क्या है। तो अलग अलग कैटेगरी के लिए आपको जो भी सर्टिफिकेट है वो साथ में ज़रूर देना पड़ेगा, अदरवाइज़ आपको जनरल कैटेगरी में कंसीडर किया जाएगा।
नेक्स्ट कैंडिडेट की तरफ से thanks किया गया है। आ, तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि सर छः को जा सकते हैं पर रैंक के अकॉर्डिंग बारह डेट है। तो देखिए जिस डेट को आपकी काउंसलिंग है, ये सभी कैंडिडेट प्लीज़ ध्यान से सुन लीजिएगा कि जिस डेट को आपकी काउंसलिंग है आपने उसी डेट में जाना है। अगर आपकी काउंसलिंग छः डेट को है और आप सात को जाएंगे तो आपकी टर्न नहीं आएगी, आपकी काउंसलिंग नहीं आएगी, नहीं होगी। इसके अलावा अगर आपकी काउंसलिंग बारह को है और आप छः डेट को जाएंगे तो भी आपकी काउंसलिंग जो है वो नहीं होगी। तो जैसा काउंसलिंग में जो डाइट्स में आपने फिल किया था वहाँ पर प्रॉपर लिस्टें बन जाती हैं कि कितने स्टूडेंट्स, मान लीजिए कोई जलंधर है तो जलंधर में लिस्ट बन जाएगी कि छः तारीख को कितने जो स्टूडेंट्स हैं, कितने कैंडिडेट जो हैं वो काउंसलिंग में आएंगे। तो वो किस तरह से बनती है, जो भी आपने डाइट फिल की थी उसके अकॉर्डिंग आपके जो नाम है वो सारे वहाँ पे प्रिंट करके रखे होते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग ही आपको काउंसलिंग में बुलाया जाता है। फिर आपके सिग्नेचर होंगे, उसके बाद आपको जो सीट है वो अलॉट कर दी जाएगी। इसलिए जिस डेट को है उसी डेट को आपने जाना है। सर कैसे पता लगेगा कि कहाँ जाना है? तो जैसे मैंने आपको अभी बताया, क्वेश्चन ये भी सेम वही हो गया कि जो भी आपने डाइट फिल की थी वहाँ पर आपने काउंसलिंग के लिए जाना है। फिर भी अगर आप को नहीं पता है या आपको गलती से किसी और डाइट में चले जाएंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। वहाँ पर फिर आपका जो जो आपने डाइट फिल की थी वहाँ पर उनको कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा, वहाँ से आपका जो नाम है वो फिर ट्रांसफ़र किया जाएगा। वो थोड़ा लंबा प्रोसेस होगा, इसलिए कोशिश करिए जहाँ पर आपने डाइट फिल की थी वहीं पर जाइए। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनका जो रेजिडेंस सर्टिफिकेट है वो 2019 का है, तो दो साल पुराना है, क्या चलेगा? तो देखिए अभी थोड़े दिन रह गए, इतनी जल्दी से रेजिडेंस सर्टिफिकेट नहीं बनेगा। फिलहाल आपके पास जो रेजिडेंस सर्टिफिकेट है अब वो ज़रूर लेके जाइए और उनको बोल दीजिए, अगर वो कहते हैं कि ये नहीं चलेगा तो उनको बोल दीजिएगा कि हम नया बना के आपको सबमिट करवा देंगे। ठीक है जी, तो इतना आप कर सकते हैं। बाकी जो भी वहाँ पर कमेटी होगी उस पर डिपेंड करता है कि वो क्या डिसीज़न लेते हैं। तो फ़िलहाल अगर आपके पास है 2019 का है, 20 का, 21 का, 22 का, 23 का, जो भी आपके पास सर्टिफिकेट है वो ज़रूर साथ में लेके जाइएगा। दिन बहुत कम रह गए हैं, एक दो दिन में आपका जो सर्टिफिकेट है वो नहीं बनेगा। बट जिन्होंने इस सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई किया है, पहले नहीं था, तो वो अपनी रिसीप्ट साथ में लेके जाइए और उनको दिखाइए कि हमने अप्लाई किया है, तो एक दो दिन में आ जाएगा तो हम आपको सबमिट करवा देंगे।
तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि जो काउंसलिंग होगी वो अपनी डिस्ट्रिक्ट में होगी या फिर जहाँ पर एडमिशन लेनी है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपकी जो काउंसलिंग होगी, जो आपने डाइट फिल की थी वहाँ पर आपकी काउंसलिंग होगी, एडमिशन आप किसी भी डाइट में ले सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है कि जो डाइट में सर्टिफिकेट जमा करवाए जाएंगे कितनी देर तक रखेंगे, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो क्या वो मिलेंगे या नहीं, इसके अलावा क्या सर्टिफिकेट गुम तो नहीं होते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूँ कि आपके कोई भी डॉक्यूमेंट जो हैं वो गुम नहीं होते हैं, वो डॉक्यूमेंट्स आपके रखे जाते हैं और वेरिफिकेशन होने के बाद वो डॉक्यूमेंट आपको वापस कर दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूँ तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि पेरेंट्स के आधार कार्ड की ज़रूरत है या नहीं, तो आपको अपने पेरेंट्स के आधार कार्ड की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है माइग्रेशन के रिगार्डिंग ही, तो आपको कोई भी फ़िलहाल माइग्रेशन सर्टिफिकेट की ज़रूरत अभी नहीं है।
तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि इनका जो रैंक है वो दो हज़ार उनहत्तर है और ऐसी कैटेगरी है, पर इनका जो बीसी में नाम है वो डाल दिया गया है। तो ये डाउट क्लियर कर दो कि जो डाइट है वो फिरोजपुर बहुत दूर है, पचास किलोमीटर है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि मैंने पहले भी क्लियर किया है, आप अपने रैंक के अकॉर्डिंग ही सीरियल नंबर मेरिट के अकॉर्डिंग ही जो भी आपका डेट को है उसके अकॉर्डिंग ही आपने जाना है और जो भी डाइट आपने फिल की थी वहीं पर आपको जाना है। इसके अलावा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, सर अगर प्राइवेट कॉलेज में सीट चूज़ करते हैं तो टॉप फीस कितनी लगेगी? तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो गवर्नमेंट की तरफ से मेंशन किया गया है कि फोर्टी थाउजेंड के नियर अबाउट आपकी जो स्टार्टिंग फीस जो है वो रहने वाली है वन ईयर की। तो बाकी डिपेंड करता है कॉलेज के ऊपर, तो कुछ कॉलेज जो हैं वो उससे ज़्यादा भी जो फीस है वो आ, लेते हैं, बट आपकी जो प्राइवेट फ़ीस है वो फोर्टी थाउजेंड शुरू हो जाएगी। तो लगभग आपका जो दो सालों का खर्चा रहेगा वो एट्टी थाउजेंड या नाइन्टी थाउजेंड के बीच रहेगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि सर रेजिडेंस सर्टिफिकेट अप्लाई किया है, आया नहीं अभी तक, तो स्लिप चल जाएगी। तो मैंने बताया कि आप अपनी जो स्लिप है वो दिखा सकते हैं, उनको बता दीजिए कि आपने अप्लाई किया है, एक दो दिन में जैसे ही आएगा आप उनको प्रोवाइड कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है सेकंड काउंसलिंग होगी या नहीं, तो सेकंड काउंसलिंग भी होगी। तो नेक्स्ट मैं वीडियो बना दूंगा कि सेकंड काउंसलिंग में कौन से स्टूडेंट जो हैं वो आएंगे और सेकंड काउंसलिंग क्यों होती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में है कि कास्ट सर्टिफिकेट में नाम की स्पेलिंग जो है वो गलत है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि वैसे तो जो आपके सर्टिफिकेट्स में जो नाम के स्पेलिंग है वही होने चाहिए, बाकी अभी आप बाद में करेक्शन करवा लीजिएगा इसको, क्योंकि जब आप अपना स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करेंगे तब आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसलिए आप अभी जो काउंसलिंग होगी उसमें आपका फ़िलहाल चल जाएगा, आप उनको बता दिए कि आप नेम करेक्शन करवा लेंगे तो आपकी एडमिशन जो है वो हो जाएगी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि सर मेरिट लिस्ट में आ, नाम है पर रिजल्ट नहीं निकला है तो रिजल्ट कैसे दिखेंगे? तो अगर मेरिट लिस्ट में नाम है तो आप सर्च कर लीजिए, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर सर्च कर लीजिए, अपने नाम के साथ सर्च कर लीजिए, आपको जो अपना रिजल्ट है वो मिल जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि रेजिडेंस सर्टिफिकेट ज़रूरी है, अभी तो बना नहीं है certificate, Aadhaar card voter card नहीं चलेगा। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि जो रेजिडेंस सर्टिफिकेट है वो ज़रूरी होता है, बट आप अगर आपके पास फ़िलहाल नहीं है तो भी आप काउंसलिंग को ज़रूर अटेंड कीजिएगा। तो आ, और अपना जो सर्टिफिकेट है, रेजिडेंस सर्टिफिकेट है, उसको ज़रूर अप्लाई करवा लीजिएगा। बाई चांस अगर आपको एडमिशन नहीं मिलती है तो सेकंड काउंसलिंग होगी, वहाँ पर आपको डेफिनेटली जो एडमिशन है वो मिल जाएगी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, डिस्ट्रिक्ट फाजिलका से कोई है, ओके ये कौन कौन से सर्टिफिकेट चाहिए तो मैंने आपको बता दिया कि जैसे आपकी क्वालिफिकेशन के डॉक्यूमेंट्स, आपका आधार कार्ड, आपका मेरिट लिस्ट में जो नाम आया है, इसके अलावा आपका जो कैटेगरी का सर्टिफिकेट है वो चाहिए। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको साथ में लेके जाने हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि सर नॉन अटेंडिंग एडमिशन लेनी है, डाइट में मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि जो गवर्नमेंट डाइट्स होती हैं वहाँ पर आपको जो क्लासेस है वो अटेंड करनी ही पड़ेंगी। अगर नॉन अटेंडिंग के लिए आपने एडमिशन लेनी है तो किसी प्राइवेट कॉलेज के साथ आपको बात करनी पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है कि रेजिडेंस सर्टिफिकेट कंपलसरी है जनरल कैटेगरी के लिए, तो रेजिडेंस सभी के लिए ज़रूरी है, जनरल कैटेगरी के लिए सिर्फ कास्ट सर्टिफिकेट ज़रूरी नहीं होता है। तो अगर आपने अप्लाई किया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप अपनी डाइट को जो है वो कंफर्म करके बता दीजिएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, एक वीडियो बना दीजिए कौन से डॉक्यूमेंट्स कैरी करने हैं काउंसलिंग वाले दिन, तो वीडियो मैंने बना दी है, उसको चेक कर लीजिए, तो मे भी हो सकता है आपने देख लिया होगा। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि sir seat commerce science stream के अकॉर्डिंग डिसाइड है नहीं, अब कोई भी स्ट्रीम के अकॉर्डिंग आपकी जो सीट्स है वो नहीं है, आपकी डायरेक्ट अब जो ग्रेजुएशन है उसके अकॉर्डिंग या फिर जो आपका एंट्रेंस एग्जाम हुआ है उसके अकॉर्डिंग आपको जो सीट है वो प्रोवाइड की जाएंगी, बस कैटेगरी के अकॉर्डिंग जो आपको सीट है वहाँ पे मिलेंगी। नेक्स्ट थैंक्स किया गया है, थैंक यू सो मच आप सबके लिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि तो, यहाँ पर पूछा गया है कि ट्वेल्थ क्लास के जो सर्टिफिकेट है वो भी साथ में लेके जाना है, marksheet for document verification, I have actually lost my tiger. तो कोई बात नहीं, आप ट्वेल्थ क्लास के जो दो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, एक टीएमसी होती है, एक ओरिजिनल सर्टिफिकेट होता है, दोनों में से आप एक लेके जाइए। वैसे तो डीएमसी रिक्वायर्ड होती है, बट अगर आपने उसके लिए अप्लाई किया है तो उसकी आप रिसिप्ट जो है वो वहाँ पे दिखा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऐसी कैटेगरी में 65 नंबर वाले हैं, उम्मीद है काउंसलिंग में नाम आएगा, तो आपके लिए जो पासिंग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो 67 है, तो अगर 67 नहीं है तो आपका काउंसलिंग में नाम नहीं आएगा। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है कि रिपोर्ट नाइन ए एम को करना है, लेट नहीं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपने 9 बजे काउंसलिंग में पहुंचना है। अगर आपका मेरिट नंबर पहले है तो आप पहले पहुंचेगा, अगर बाद में है तो भी आपको पहले पहुंचना है, आपने अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करना है। और कई बार क्या होता है कि जब काउंसलिंग शुरू हो जाती है तो अगर आपका सीरियल नंबर आ गया और आप काउंसलिंग में नहीं होंगे तो आपकी जो सीट है वो किसी और को दे दी जाएगी, और बाद में जब आप जाएंगे हो सकता है मे बी आपको अपनी चॉइस की जो सीट है वो ना मिले। इसलिए कोशिश कीजिए 9 बजे आप अपने जो डाइट्स हैं जहाँ पर भी है वहाँ पर तकरीबन पहुँच जाएँ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि जो कल मेरिट लिस्ट डाली है वो डाउनलोड नहीं हो रही है, तो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए जहाँ पे ETT Admission लिखा होगा, वहाँ से आप इसकी जो डाउनलोड है वो कर सकते हैं मेरिट लिस्ट।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स की काउंसलिंग ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि जो भी ओपन कैटेगरी में है वो सभी कैटेगरी के स्टूडेंट जो हैं वो आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि मैनेजमेंट कोटा में एडमिशन मिल जाएगी क्या सर? तो मैनेजमेंट कोटा में पहले जब ये सारी काउंसलिंग का प्रोसेस हो जाएगा उसके बाद कॉलेज से आ, वो कॉलेज वाले वहाँ से डिपार्टमेंट से परमिशन लेंगे, तो उसके बाद अगर परमिशन उनको मिलती है तो उसके बाद नेक्स्ट जो प्रोसेस है उनकी तरफ से किया जाएगा एडमिशन के लिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि सिक्स सेम की डीएमसी कुछ लिख कर देंगे तो वो क्या दिखा के मिल सकती है? तो आपकी जो ग्रेजुएशन है वो कंप्लीट होनी चाहिए। अगर आपके फाइनल डीएमसी नहीं आई है बट आपका जो रिज़ल्ट है वो आ गया है तो प्रोविजनल डीएमसी आप दिखा सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है एडमिशन के बाद क्लासेस किस मंथ से स्टार्ट होगी? तो एक महीने के अंदर अंदर आपकी जो क्लासेस है वो स्टार्ट हो जाएंगी। नेक्स्ट थैंक्स किया गया है तो मेरी तरफ से भी आपका थैंक्स है, आप वीडियोस देखते हैं, लाइक करते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है कि इनका जो सीरियल नंबर है three thousand eight hundred seventy two है, तो सेवेंटी वन है ऐसी कैटेगरी, तो इसमें मेरी काउंसलिंग कब है? तो आप लिस्ट में चेक कीजिए और उसके अकॉर्डिंग ही आपकी काउंसलिंग होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है जो लास्ट वन क्वेश्चन है कि सर अगर मैनेजमेंट कोटा में एडमिशन लेनी है तो कितनी फ़ीस एक्स्ट्रा लगेगी? तो यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूँ कि ये डिपेंड करता है कॉलेज के ऊपर, तो अलग अलग कॉलेज होते हैं उनकी जो फ़ीस है अलग अलग वेरीज होती है, तो इसलिए ये आ, कोई कंफर्मेशन नहीं है या कुछ कंफर्म नहीं है कि वो कितने फ़ीस जो है वो ले सकते हैं। तो ये कुछ जो कमेंट्स थे, आपकी कुछ क्यूरीज थी, तो मैंने यहाँ पे काफ़ी कुछ कमेंट्स थे जिनका मैं रिप्लाई नहीं करवाया था और कुछ का इस वीडियो में मैंने रिप्लाई भी कर दिया है। तो नेक्स्ट फिर भी अगर आपकी कोई क्यूरी या कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, तो मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। बाकी जब आपकी काउंसलिंग स्टार्ट होगी तो उसके रिगार्डिंग जो भी इंफॉर्मेशन होगी सीट्स अवेलेबिलिटी के रिगार्डिंग, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। तो नेक्स्ट वीडियो जो मेरी आएगी उसमें मैं बताऊँगा कि सेकेंड काउंसलिंग कब होगी, क्यों होगी, कौन से स्टूडेंट्स को वहाँ पर चांस दिया जाएगा। तो आज के इस वीडियो को यहीं ख़त्म करूँगा, जल्दी मिलूँगा आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।